प्यारे बच्चों, Trishant Academy में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज का वीडियो हिंदी और English दोनों लैंग्वेज में होगा। जो बच्चे English में समझते हैं वो उनके लिए भी अच्छा है, और जिन्हें हिंदी English दोनों चाहिए होता है उनके लिए भी वीडियो बहुत ही अच्छा है। आज की वीडियो में हम बेसिक से लेकर के एंड तक समझेंगे कि singular और Plural कितने टाइप्स के होते हैं और किस किस तरीके से आप इसे सॉल्व कर सकते हो। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर पर्टिकुलर क्लासेस के पर्टिकुलर चैप्टर्स भी आपको मिल जाते हैं। तो अगर आप ऐसा कोई डिमांडिंग चैप्टर चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। Thank you. Let's start. Hello dear students, once again welcome back in your favorite channel. Today we are going to learn about singular and plural. Yes बच्चों, आज हम पढ़ने वाले हैं एक वचन और बहुवचन। बहुत सारे वर्ड्स को हम जानेंगे कि उससे हम singular में क्या बोलते हैं और Plural में क्या बोलते हैं, यानी एक वचन में उसे क्या कहा जाता है और बहुवचन में क्या कहा जाता है। तो प्यारे बच्चों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि बहुत आसान, बहुत ईजी होता है। हम सभी लोग इसे आम भाषा में सीखेंगे। यहाँ पर कुछ भी नहीं है, कोई चीज़ एक है तो यानी वो सिंगल है, दो या फिर दो से ज़्यादा है तो उसे हम Plural कहते हैं, यानी कि बहुवचन। तो let's start. So dear students, the nouns that name one person, place or thing are called singular nouns. Singular means one. The nouns that name more than one person, place or thing are called plural nouns. Plural means more than one. So children, look at the picture given below. A pen, a girl, an ant. Both a and an means one. Pens, girls, ants. तो बच्चों, जैसा कि मैंने आपसे पहले ही कहा था कि मैं आपको आसान भाषा में बताऊंगी। यहाँ पर कहीं पर ए और कहीं पर एन का यूज़ हो रहा है। आपको पता है बच्चों, जहाँ पर वॉवल्स होते हैं ए ई आई ओ यू, वहाँ पर हम एन यूज़ करते हैं। सिंपल। बाकी आपने यहाँ पर देखा कोई चीज़ एक है तो जैसे पेन एक था तो हमने उसे पेन बोला, पेन दो या दो से ज़्यादा होगा तो पेन्स, लड़की एक है तो गर्ल, दो या दो से ज़्यादा है तो गर्ल्स। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। आगे भी हम जो कुछ सीखेंगे English और हिंदी दोनों भाषाओं में सीखेंगे। मैं आपके लिए बहुत ही सरल भाषा में बहुत ही धीरे धीरे बोलूँगी। फिर भी अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न होता है या कोई चीज़ नहीं समझ में आती है तो प्यारे बच्चों आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो।
Making plurals of singulars nouns by adding S. Ball, balls, flower, flowers, finger, fingers, lock, locks, nose, noses, rose, roses, ear, ears. तो बच्चों यहाँ पर आपने देखा हमने सिंपली एस लगा करके इसे एक वचन से बहुवचन में बदल दिया। आगे मैं आपको बताऊंगी अलग-अलग वर्ड्स के लिए किस तरीके से आप उसे singular से Plural बना सकते हो, यानी एक वचन से उसे बहुवचन में कैसे चेंज कर सकते हो। Dog, dogs, egg, eggs, picture, pictures, orange, oranges, plate, plates, lemon, lemons, photo, photos. So students, by adding es to noun, adding in ch, s, sh, ss, o and x, singular plurals. Box, boxes, beach, beaches, branch, branches, brush, brushes, inch, inches, watch, watches, match, matches. तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर आपने देखा ई एस लगा करके कैसे आपने चेंज किया। जो भी आप वर्ड्स English के लिखते हो जिनके लास्ट में सी एच आता हो, एस आता हो, एस के साथ एच आता हो या फिर एक्स आता हो, वहाँ पर आपको क्या करना है, वहाँ पर आपको ई एस का यूज़ करना है। वहाँ पर लास्ट में आप जब ई एस यूज़ करोगे तब आपका वो singular से Plural यानी एक वचन से बहुवचन बन जाएगा। सेम इसी तरीके से कुछ ऐसे वर्ड्स मिलेंगे जिसके लास्ट में आपको ओ मिलेगा। ओ के साथ भी हम ई एस यूज़ करते हैं। ई एस लगाने से singular से वो Plural बन जाता है। चलो कौन-कौन से वर्ड्स हैं जिसके लास्ट में ओ आता है? मैंगो से read mangoes, radio, radios, studio, studios, echo, echoes, potato, potatoes, volcano, volcanoes. So students, number 3, by changing Y into I E S, if a noun ends in a consonant before Y, Like baby, babies, fairy, fairies, beauty, beauties, cherry, cherries, duty, duties, spy, spies, family, families, curry, curries. तो बच्चों यहाँ पर देखा आपने, जिस भी वर्ड के लास्ट में वाई यूज़ होता है वहाँ पर हमें आई ई एस यूज़ करना है, तब आप उसे singular से Plural बना सकते हो। So students, number 4, by adding S if there is a vowel before Y, like chimney, chimneys, key, keys, survey, surveys, monkey, monkeys, donkey, donkeys, kidney, kidneys, trolley, trolleys, valley, valleys. तो प्यारे बच्चों, देखा आपने, ये भी कितना सिंपल है। यहाँ पर आपको सिंपली जहाँ भी ई वाई से जो भी वर्ड फिनिश हो रहा है यानी ख़त्म हो रहा है, उसके लास्ट में आपको सिर्फ सिंपली एस लगा देना है। इससे आपका एक वचन से बहुवचन आराम से बन गया। तो आज का वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। ऐसे ही मज़ेदार और भी वीडियो देखना चाहते हो जो English टू हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thanks for watching, take care, bye bye.